Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट में reservation के रिगार्डिंग जो डिसीजन था उसका फैसला सुना दिया है और डिसीजन ये रहा है कि counseling जल्द से जल्द स्टार्ट होगी और all india quota में जो 20% ओबीसी का reservation था और ten plus ten percent EWS का reservation था वो इस साल लागू होंगे। जो केंद्र सरकार ने इस साल के लिए all india quota में ओबीसी 27% और ईडब्ल्यूएस 10% का जो रूल लागू किया था वो रूल लागू होगा all india quota में और counseling जल्द से जल्द स्टार्ट होगी। ये सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुना दिया है और ये फैसला आ चुका है। इसको आप लॉ एंड लाइव पर भी देख सकते हैं और बार एंड बेंच वेबसाइट पर भी ये आप फैसला देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल क्लियर हो चुका है, counseling जल्द स्टार्ट होगी, यानी कि counseling अभी एक दो दिन बाद ही स्टार्ट हो जाएगी। और सेंटर में जो all india quota में, all india quota में जो 27% ओबीसी और 10% reservation है ईडब्ल्यूएस के लिए वो लागू होगा इस साल के लिए। बाकी इसकी थर्ड वीक मार्च में दोबारा से हियरिंग होगी। मैंने आपको बताया था कि ये एक रिपोर्ट है, फाइनल जजमेंट नहीं है, सॉरी ये एक ऑर्डर है, फाइनल जजमेंट नहीं है, तो इसके आगे हियरिंग चलती रहेगी। लेकिन फिलहाल के लिए यही है कि ये इस पर डिसीजन आ चुका है, counseling जल्दी स्टार्ट होगी। all india quota में reservation एग्जिस्टिंग जो पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग लागू रहेगा। तो ये एक अपडेट था। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।